दोस्तों, इस दुनिया में सब कुछ बंधा हुआ है एक समय सीमा के अंदर, यानी कि हमारे पास कुछ भी अनलिमिटेड नहीं है। जिस जॉब के लिए आज आप तैयारी कर रहे हैं, पूरे दिलो जान से आप लगे हुए हैं, वो जॉब भी एक टाइम के बाद ख़त्म हो जाएगी। यानी कि एक टाइम ऐसा आएगा जब आप रिटायर हो जाएंगे और रिटायर होने के बाद आप बस ये एनालाइज करेंगे कि आप सेटिस्फाई हैं अपनी लाइफ से या फिर नहीं हैं। यानी कि एक समय के बाद सब कुछ ख़त्म हो जाता है, हमारी ज़िंदगी भी, हमारा जीवन भी। तो यहाँ पर अगर एक बात आपकी समझ में आ जाए कि अगर आप जो भी काम कर रहे हैं वो अनलिमिटेड टाइम तक नहीं करना है, आपको एक लिमिटेड टाइम तक ही करना है, तो सारी मुश्किलें आपकी हल हो जाएंगी। लेकिन ऐसा होता नहीं है। कई बार हमारी दिली इच्छा होती है कि हम अमुक टारगेट को प्राप्त कर लें, अमुक चीज़ को कर लें, या फिर एक कोई गवर्नमेंट जॉब है उसको हम प्राप्त कर लें। उसके लिए हम बार बार इंतज़ार करते हैं और जब इंतज़ार हमारा समाप्त होता है, वैकेंसी आ जाती है, तो फिर हम इंतज़ार करते हैं कि अब जब एग्ज़ाम डेट आ जाएगा, उस एग्ज़ाम डेट के बाद ही हम पढ़ाई शुरू करेंगे। फिर एग्ज़ाम डेट भी आ जाती है, फिर भी हमें लगता है कि अभी 3 महीना है, 2 महीना है, फिर लगता है 1 महीना है, और लास्ट टाइम लगता है कि 15 मिनट तो सफिशिएंट होते हैं। अगर 15 दिन में हम चाहें तो सब कुछ प्राप्त कर सकते हैं। और फिर वो 15 दिन जब आपके पास होते हैं तो आपको लगता है कि सब कुछ बीत चुका है, मतलब ये कि आपने सारा समय गंवा दिया है, अब 15 दिन में तो कुछ नहीं हो सकता। हाँ, जहाँ तहाँ से जो कुछ भी आपको मिलता है बस वही आप पढ़ना शुरू कर देते हैं। यानी कि जब तक ट्रेन छूट नहीं जाती है और जब तक ट्रेन के छूटने की संभावना नहीं होती है, आप घर से निकलते ही नहीं हैं। तो दोस्तों, कहा गया है ना कि अगर भोर के समय आगे ना बढ़े तो धूप के समय हैरान होंगे। लोग हैरान होना पसंद करते हैं लेकिन समय से निकलना पसंद नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि उन्हें लगता है कि उनके पास टाइम अनलिमिटेड है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अपने लिए एक गोल अभी सेट कर लेना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपके मन में अभी भी एक तस्वीर क्लियर नहीं है कि मैं किस सीट पर बैठने वाला हूँ, किस जॉब को करने वाला हूँ, तो उसके लिए जितना भी समय आपको मिलता है उतना समय आप ले लीजिए। एक दिन, 2 दिन, 1 महीना, 2 महीना, मैं कहूँगा कि आप 6 महीने लगा दो, लेकिन 6 महीने के अंत में आप बिल्कुल क्लियर हो जाओगी इस जॉब को मुझे पाना है, इस सीट पर मुझे बैठना है। जब तक ये पिक्चर क्लियर नहीं होगी कि किस जॉब को आपको करना है, शायद जॉब आपको नहीं मिलेगी। आप बहुत सारे फॉर्म भरते रहेंगे और क्योंकि हर फॉर्म का सिलेबस अलग अलग होता है, हर फॉर्म एक अलग ही कहानी कहता है और आपको लगता है कि ये तो छूट गया, नेक्स्ट वाले में ट्राई कर लेंगे, और फिर नेक्स्ट वाले में लगता है कि ये भी छोड़ो, नेक्स्ट वाले में कर लेंगे। और इसी तरह से एक दिन ऐसा भी आता है जब मजबूरियां आपके सामने यूं आकर खड़ी हो जाएंगी कि लगेगा कि ओह, सारा समय तो बीत गया, अब बस एक ही है कि जीवन को जैसे तैसे चला लो, जो जो कहता है वही कर लो। यानी कि एक दिन आप कंप्रोमाइज़ करने पर मजबूर हो जाते हैं। तो अगर आपके पास समय है तो उस पर विचार करें, आप कहाँ पर खड़े हैं उस पर विचार करें।
क्या करना चाहते हैं उस पर विचार करें और सबसे बड़ी बात, कब तक करना चाहते हैं। अपना टाइम लिमिट सेट करिए, अपनी समय सीमा को सेट करिए और काउंटडाउन स्टार्ट कर दीजिए कि इतने समय में ये जॉब मुझे प्राप्त कर लेनी है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक 2 minute rule बताता हूँ। अगर पढ़ने में आपको मुश्किल लगती है, अगर आपको लगता है कि इतना बड़ा सिलेबस आप कैसे कवर करें, तो सबसे बेहतर है एक 2 मिनट का रूल। मतलब ये, सबसे पहले तो आप सिलेबस लें, उसको 2 मिनट पढ़ें। इसके बाद सिलेबस में जो कुछ भी दिया गया है उसके मुताबिक आप सबसे अच्छी किताबें खरीद के लाएं। ज़्यादा किताबें नहीं होनी चाहिए, बहुत कम किताबें होनी चाहिए। और उन किताबों का जो पहला चैप्टर होता है उसको बस 2 मिनट पढ़ें। आपके मन में आएगा कि 2 मिनट से क्या होगा, 2 मिनट से बहुत कुछ होता है। 2 मिनट में आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये किताब क्या कह रही है और 2 मिनट में आपका इंटरेस्ट, आपका मूड बन जाएगा। और ये 2 मिनट कब 20 मिनट बदल जाएंगे। और अगर आपने दिलो दिमाग से पढ़ना शुरू किया है तो ये 20 मिनट कब 2 घंटे में बदल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। मतलब ये कि कोई भी काम आपको बहुत हार्ड वर्क बना के नहीं करना है, उसको टेंशन के रूप में नहीं लेना है, उसको इंजॉय के रूप में लेना है। अपनी नींद में कटौती बिल्कुल मत करिए, रात को स्टडी बिल्कुल मत करिए, उस समय पढ़िए जिसमें आपको बेहतर लगता है। मतलब जब आप डे टाइम में होते हैं, जब आप दैनिक दिनचर्या में होते हैं, उसी समय पढ़ने के लिए समय निकालिए। और देखो, अगर आप एक दिन रात तक जागते हो, देर तक, 2 दिन जागते हो, या कभी-कभी ऐसा भी होगा कि आप एक हफ्ते इतनी पढ़ाई करते हो कि आपकी कमर में दर्द होने लगा, तो ये चीज़ लंबी नहीं चलेगी। क्यों? क्योंकि आपका मन रोकेगा कि इसमें बड़ा पेन होता है, बड़ा दर्द होता है। तो ऐसा नहीं, आप अपनी स्टडी को चंक के रूप में इस्तेमाल करिए। चंक मतलब 20 मिनट पढ़िए और थोड़ा सा एंजॉय करिए, फिर पढ़िए, फिर एंजॉय करिए। मतलब आपको भूलना ये नहीं है कि क्या करना है आपको, और स्टडी तो बिल्कुल नहीं भूलनी है, ठीक है। और रास्ते में जो कुछ भी अवरोध आते हैं, रुकावटें आती हैं, उस पर दिमाग लगाइए कि ये चीज़ें मुझे रोकने के लिए आ रही हैं, इनसे तो दूर ही रहना है। मैं आज सुबह की बात बता रहा हूँ, मैं कुछ काम कर रहा था, मतलब करंट अफेयर की तैयारी कर रहा था, करंट अफेयर मैं आपके लिए टाइप कर रहा था। तो उसी दौरान मेरे मन में आया कि क्यों ना अपने दोस्त को फ़ोन करूं कि चलो यार दृश्यम 2 देख के आते हैं। लेकिन मन में आया कि अगर मैं कॉल कर लूँगा तो डेफिनेटली वो दोस्त मेरा कितना टाइम ले लेगा, 10 मिनट, 15 मिनट, 1 घंटे, पता भी नहीं चलेगा। तो बेहतर होगा कि पहले मैं अपना काम करूं, उसके बाद अपने दोस्त को कॉल करूं। और फिर मैंने फटाफट अपना काम निपटा लिया, क्योंकि मुझे एक चंक मिलने वाला था कि ये काम ख़त्म कर लूँगा तो दोस्त से बात कर पाऊँगा। तो इसी प्रकार अपने आप को भी रिवार्ड देते रहिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर करते रहिए। Thank you so much.